Hello friends, लग रही है ना कितनी अच्छी कलरफुल tutti frutti. इसे मैंने तरबूज के छिलके से बनाया है। तो चलिए तरबूज के छिलके से घर पर tutti frutti बनाते हैं। इसके लिए तरबूज का छिलका लेंगे। छिलके के पीछे वाले हरे पार्ट को हटा देंगे। इसी तरह सभी छिलके से हरे पार्ट को निकाल देंगे। छिलके के ऊपर अगर लाल वाला पार्ट लगा है तो उसे भी अच्छी तरह निकाल दें। हमें बस छिलका के सफ़ेद भाग को लेना है। इस तरह मैंने सारे छिलकों को छील लिया। अब इसे काट लेते हैं। इसे छोटे छोटे टुकड़े में काट लेना है। कुछ इस साइज़ का इन टुकड़ों को काट लेना है। कटे हुए सारे टुकड़ों को एक बर्तन में रखकर गैस पर चढ़ा देंगे। इसमें आप एक ग्लास पानी डालें। इसे ढककर 10 मिनट तक पकाना है। पहले आप गैस का फ्लेम हाई रखें। जब इसमें उबाल आने लगे तो गैस का फ्लेम लो कर दें। बीच में छिलके को एक बार चला देना है, जिससे ये अच्छी तरह चारों तरफ़ पक जाए। 10 मिनट बाद इसे निकाल कर चेक कर लेते हैं। ये ट्रांसपेरेंट हो गया होगा और 50 परसेंट कुक हो गया होगा। इस स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और सारे छिलके को पानी से बाहर निकाल लेंगे। गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे। उसमें आधा कप चीनी डालें। जिस कप से चीनी डाल रहे हैं, उसी कप से दो कप पानी डालेंगे। इसकी चाशनी बना लेनी है। तैयार चाशनी में कटे हुए छिलकों को डाल देंगे। चाशनी में छिलके को अच्छी तरह मिला लें और इसे ढक कर पकने दें। गैस का फ्लेम हमें यहाँ मीडियम रखना है। इससे छिलकों में चाशनी अच्छी तरह चली जाएगी, जिससे इसमें अच्छी मिठास आ जाएगी। बीच बीच में आप इसे चलाते रहें ताकि चारों तरफ़ से बराबर मात्रा में ये पके। इस तरह हमें इसे करीब 10-15 मिनट तक पकाना है।
करीब 10 मिनट बाद tutti frutti अच्छी तरह पक जाएगी। गैस का फ्लेम बंद कर दें। अगर ये ना पके तो थोड़ी देर आप इसे और पकाएँ। अब इसमें फ्लेवर के लिए वेनिला Essence डालें। आप यहाँ Essence स्किप भी कर सकते हैं और इसे tutti frutti में अच्छी तरह मिला दें। मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब तैयार tutti frutti को कलरफुल बनाते हैं। इसके लिए तीन बाउल लेंगे और तीनों बाउल में tutti frutti को डाल देंगे। इसमें आप अपनी पसंद का कोई भी कलर डालें। मैं यहाँ ग्रीन, रेड और येलो बना रही हूँ। एक tutti frutti में मैं ग्रीन कलर, दूसरे में रेड कलर और तीसरे में येलो कलर डाल रही हूँ। इस तरह मैं तीन कलर का tutti frutti बना रही हूँ। कलर डालने के बाद आप अच्छी तरह मिला देंगे। यहाँ कलर हमें थोड़ा अधिक डालना है, क्योंकि इसे धूप में सुखाना है और कलर थोड़ी धूप में उड़ जाएगी। इसे घर में रखे इंग्रेडिएंट से भी कलर दे सकते हैं, जैसे येलो के लिए हल्दी, रेड के लिए बीटरूट जूस और ग्रीन के लिए पालक के जूस को डालकर इसे कलर दे सकते हैं। तैयार tutti frutti को ढककर पाँच घंटा के लिए रख देंगे। पाँच घंटा हो चुके हैं। एक स्टेनर लेंगे और tutti frutti में से चाशनी को अलग कर देंगे और इसे एक प्लेट में फैला देंगे। इसी तरह सभी tutti frutti से चाशनी को अलग कर देना है और प्लेट में फैलाते जाना है। एक बार आप इस tutti frutti को ज़रूर बनाएँ, बहुत ही कम खर्चे में और फ्रेश tutti frutti बनकर तैयार होती है। सारे tutti frutti को छान कर अलग अलग प्लेट में रख देंगे। इसे आप दो दिन के लिए धूप में रख दें, जिससे ये अच्छी तरह सूख जाएगी। आप इसे माइक्रोवेव में भी ड्राई कर सकते हैं। दो दिन के बाद इस tutti frutti को देखते हैं। इसकी आवाज़ से ही पता चल रहा होगा कितनी अच्छी तरह सूख गई है। मैंने इसे धूप में सुखाया है। आप इसे माइक्रोवेव में भी ड्राई कर सकते हैं। मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छी तरह बनी है ये tutti frutti. अगर आपको मेरी यह recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।